आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं एक और ट्रिक जो कि आपको Grand League 100% win कराएगा अगर यहाँ पर जो मैंने आपको 5 पॉइंट बताया है अगर आप उसे याद कर लेते हो तो तो को इससे पहले मैंने एक combination की वीडियो बनाई थी कि जहाँ पर मैंने आपको बताया है कि क आपको बता रहे हैं वह यह बताएंगे कि किस तरह के प्लेयर को अगर आप रखते हो तो यहाँ पर आपको ज्यादा ज्यादा प्रॉपिट होगा और जो combination का जो भी ट्रिक मैंने आप लोगों को बताया था जो कि दो वीडियो मैंने बनाई थी उस पर और काफी अच्छा का फिडबैक रहा उससे काफी सारे लोगों ने ग्रैंड लिग और मिनी ग्रैंड लिग भी विन किया तो मुझे अच्छा लगता है कि मेरे ट्रिक से आप लोग को help मिलता है और ग्रैंड लिग आप विन करते हो ठीक है बट यहाँ पर जिन लोगों ने नहीं देखा है अभ जहाँ वो बॉलिंग में हो जहाँ वो बैटिंग साइट से कैसे प्लेयर का सेलेक्शन करना क्या से कॉम्बैनिशन बना कर रखना है ठीक है पट यह वीडियो काफी इंपॉर्टेंट रहेगी जहाँ आप कॉम्बैनिशन बनाओ यहाँ पर यह आपको बताएगी कि देखो जीएल का मतलब क्या होता है जीएल मतलब ज्यादा पॉइंट अगर आपने ऐसे प्लेयर को अपने टीम में रख लिया जो ज्यादा पॉइंट दे रहे हैं तो आपकी ग्रैंड लिग 100% फिक्स हो गई फिर नंबर वन की लेकिन वो आपको पता होना चाहिए कि कैसे प्लेयर आपको ज्यादा ज्यादा पॉइंट देते हैं ग्रैंड लिग अंदर क्याश क्योंकि याइस लोग को लगता है कि कोई भी प्लेयर रख लो बट ऐसा नहीं है ग्रैंड लिग के अंदर अगर आपट जीएल विंच करना चाहते हो। नमबर 1 rank लाना चाहते हो तो ज्यादा पॉइंट चाहिए आपको और ज्यादा पॉइंट कौन सब प्लेयर देते हैं हैं वही हम आपको नीचे बता रहे हैं। इस वीडियो में आपको पॉइंट बता हैं। अगर आपने इस 5 knowledge point को याद कर लिया Unity करना को a post करना हा जो मैक्सिमूम पॉइंट आपको दें मैक्सिमूम पॉइंट अगर आपने ले लिए तो गर्चलिया आपकी विद्ध कणफॉर्म है कौन कांसे प्लियर APP को मैक्सिमीं पॉइंट देता है यहां से पहला number का point है आपका death over baller अगर जो लोग नए हैं उनको मैं बता दे रहा हूँ कैसे pick करना है और कैसे आपको captain and wise captain Pick करना है यह समस्रोण यहां पर बता दे है तो पहला जो मेरा point है पाच point में से death over baller आपको रखना है death over वीगट निकलते हैं किसी भी बॉलर्स को 3 चार विगट ऐसे मिलते हैं तो जितने डेथ ओफर बॉलर्स है हो सकता है इस चार ओफर में दो कोई बॉलर हो जो डेथ ओब बॉलिंग करें तो वह दोनों को आपको पिक करना है अपने टीम के अंदर और सबसे इंपोर्टेंट चीज यह तो आपको मैक्सिम पॉइंट देंगे लेकिन अगर आपने उसे कैप्टन और वाइस कैप्टन बना लिया तो समझे लूग कि सोने पर सुहा गया है ठीक है मतलब आप समझ रहो ना मैंने बताया आपको के ग्रैन लिग बिन करने के लिए ज्यादा पॉइंट वाले प्लेयर चाहिए जो आपको ज्यादा पॉइंट दे सकते हैं ये चीज़े आपको पहले सर्च करना होगा तो डेथोबर बोलर सबसे ज्यादा पॉइंट देते हैं उनको अपने टीम में रखने हैं ग्रैन लिग के अंदर चाहिए आप जितने टीम बना रहे हो थोड़े से कॉम्बिनिशन चेंज करकर के आपको डेथोबर वाले प्लेयर को रखना आपने ग्रैन लिग टीम के उन दोनों टीम से आपको टॉप की अल्राउंडर पिक करने हैं टॉप की अल्राउंडर किसे कहते हैं देखो टॉप की अल्राउंडर वो होते हैं गाईस जो टॉप फॉर में बैटिंग करते हो क्योंकि ऐसे ही बैट्स में के जो अल्राउंडर होते हैं उनके बैटिंग के chances होते हैं आने के आप ऐसे अल्राउंडर पिक करके क्या करोगे जिनकी बैटिंग ही ना है तो grand league में आप समझ रहो कि एक player flop होने का मतलब सीधा rank नीचे और rank हमें नीचे नहीं बलकि rank हमें ऊपर ले आना है तो आपको यहाँ पर ऐसे जो अल्राउंडर पिक करना है जो top 4 में बैटिंग करते हो ठीक है तो यह चीज़ा आप पिछले match का record जो भी data हो वो देखकर पता कर सकते हैं ठीक है दूसरे बाद आपको अल्राउंडर में क्या देखना है कि वो complete over balling भी ऐसे अल्राउंडर को पिक करना है आपको अपने grand league टीम के अंदर ऐसे अल्राउंडर को जो top 4 में बैटिंग करें और आपके complete over balling भी करें अब तो देखो यह तो बात होगे कि ऐसे प्लेयर को पिक करना है अपने grand league के अंदर लेकिन अगर आप ऐसे प्लेयर को captain और vice captain पिक क करते हो तो यह चलेंगे अगर मान लो कि यह फ्लॉफ हो जाता है और यह हिट हो जाता है दूसरा formula हमारा तो यह टीम आपके number one rank ऊपर चला जाएगा तो कहने के मतलब यह है कि जो सिर्फ मैंने आपर पांच पॉइंट आपको बताए हैं सिर्फ इसी पांच पॉइंट को आपके grand league में confirm है जो जगह होगी ठीक है तो यह तो दो को बात होगे number one और number two जो पॉइंट सा हमारा अब तीसरा point है हमारा क्या तीसरा point है हमारा देखो यहां पर पहले आपको जो भी दो टीम मैच खेल रही है जिन दो टीमों के पीच में मैच हो रही है आपको पता कर लान है कि आपको चाहिए maximum point maximum point कौन से player देंगे strong team से देंगे क्योंकि वो ज्यादा run भी बनाएंगे ज्यादा wicket भी निकालेंगे पर weak team आपके बहुत ज्यादा points नहीं देंगे लेकिन minimum जो condition होती है किसी भी team से आपको pick करनेगे कि 4 player तो आपको pick कर नहीं होता है तो 4 player तो आपक वीक team से pick करना होगा और यह pick कर सकतो आप all rounder कोसिस करो वीक team से अगर आपको 4 team pick कर रहो तो mostly आप pick करो all rounder को ठीक है अब अब यह तो दो को बात होगे कि 7-4 का combination बनाना है साथ ही strong team से और 4 weak team से क्योंकि यह team आपको ज्यादा येकिन यह साथ player कौन कौन से होंगे strong team से यह सम captain के साथ जो तीन player ऊपर के होंगे number one two three उन तीनों को pick करना है और तीनों में आपको हर एक grand league के अंदर captain or vice captain करके ऐसे order करके आपको try करना है ठीक है तो इस तरह से आपको थोड़े से जैसा कि मैंने पहले भी आपको combination में बताया है कि कैसे pick करना है वैसे ही आपको यहापर pick कर करना होगा ठीक है यह तो देखो बात होगी कि batsman कैसे pick करना है अब देखो अगर हम बात करें अगर जो strong team में पहले balling कर जाती है बैटिंग नहीं करती है पहले balling करती है तो उस condition में देखो क्या करना है जितने भी ballers होंगे चाहे वो date over के baller हो चाहे वो middle over के baller हो सबको आप दो से तीन जियल टीम तो बनाने रहे हो आप बनाओगे भी तो दस या फिर बीस जियल टीम बनाओगे तो आपके पास captain wise captain के variation होने चाहिए तो strong team के सारे ballers को आप captain or rice captain pick करो अरे maximum कितने ballers balling करेंगे 5 करेंगे 6 करेंगे 7 करेंगे बस यही करेंगे न तो आप 7 player को captain हर एक player को अलग-अलग team में captain pick करो इससे क्या कोई न कोई player चलेगा और आपको जो आपका जो rank होगा वो number one rank की तरफ बढ़ता जाएगा ऐसा ही आप देखोगे जब आपके team इस तरह से बनाते हो इस तरह की formula को set करते हो आप अगर grand league team बनाते समय तो तो यह तीन होगा मेरा जो point है जो सबसे बहतरी point है और जो वहाँ पर आपको पीछ मालूम होना चाहिए कि अगर bowling pitch है तो maximum आपको क्या करना है कौन से player आपको ज्यादा points देंगे mostly points देंगे आपको all rounder और baller तो batsman आपको अवाइट करने है और maximum आपको pick करने है all rounder और baller ठीक है तीन batsman pick करने के बाद आपको बाकी यहाँ पर किसी भ ठीक हो उनको captain और wise captain भी यहाँ पर बना कर चलना है ठीक है तो यह चौता जो point है हमारा इसको आप दियान रखिएगा अब जो पाच्वा है हमारा last point है सेम चीज़ अगर batching बैटिंग पीछ है तो मुशली आपको यहाँ पर batsman और all rounder को pick करने है बॉलर्स को अवाइट करना है पाच्वे फर्मूला के according ठीक है और यहाँ पर सारे batsman को उपर के top 5 sorry top 4 हो top 3 हो opening batsman हो उन सब को captain और wise captain pick करने है top all rounder और opening batsman को सिर्फ क्योंकि देखो अगर batting पीछ है तो उपर के सिर्फ एक से तीन तक ही batsman काफी अच्छा खेल जाएंगे नीचे के एक तो batsman भी नहीं आएंगे और ballers को विकट मिलने वाला नहीं है तो opening batsman को आप pick करके चलो captain और wise captain और all rounder को pick करके चलो तो यह आपको काफी अच्छा points दे स कोई भी ऐसा batsman, new batsman, new baller या पिर new all rounder की entry होती है उस match में खेलाए जाते हैं किसी भी new batsman या पिर new ballers या पिर new all rounder को तो उनको देखो guys जब player के साथ captain और wise captain चरोर pick करें यह 100% formula work करती है आप हमेशा try करके देख सकते हैं इस चीच को ठीक है तो यह थे मेरे कुछ 5 ऐसे formula जो आकि जो combination की वीडियो है उसकी मैंने link दे दिया description में आप जाकर देख लेना और telegram channel को जोरू जोइन कर लेना जिसका एक link आपको नहीं चे description में मिल जाएगा ठीक है